स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से XPclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ में हिंदी में काव्य के अंतर्गत sumitranandan pant द्वारा रचित nauka vihar. ये जो रचना है वो इनके काव्य संग्रह गुंजन से ली गई है और ये हालांकि रचना जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही अच्छी रचना है और बोर्ड एग्जाम को देखकर भी बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हालांकि इसमें nauka vihar जो है उसकी चर्चा इन्होंने की है। nauka vihar माने नौका से घूमना गंगा में। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे आगे जो भी वीडियो दिया जाए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं चेतन प्रताप एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं XPclasses में। <clears throat> nauka vihar, कवि कहते हैं, शांत स्निग्ध ज्योतिष्ना उज्ज्वल, अपलक अनंत नीरव भूतल। शांत माने शांत, स्निग्ध का मतलब है वैसे तो चिकना होता है, लेकिन स्निग्ध का यहाँ अर्थ है चमकीला, ज्योत्सना माने चांदनी, उज्ज्वल, ठीक, यानी पूरा जो माहौल है, वातावरण है जो, वो कैसा है, शांत है, स्निग्ध है और चांदनी से भरा हुआ है, उज्ज्वल है। अपलक अनंत नीरव भूतल, अनंत माने आकाश, आकाश जो है वो अपलक बिना पलक झपकाए, नीरव बिना ध्वनि करे यानी शांत होकर, भूतल, भूतल माने धरती को, जो आकाश है वो बिना पलक झपका झपकाए यानी एक टक बिल्कुल टकटकी लगाए धरती को निहार रहा है, देख रहा है। सैकत सैया पर दुग्ध धवल, तवंगी गंगा ग्रीष्म विरल, लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल। अब सैकत, सैकत का अर्थ होता है बालू, <clears throat> रेत। अब रेत की सैया पर दुग्ध धवल, दूध जैसी धवल, धवल माने सफेदी। तवंगी गंगा, तवंगी का अर्थ होता है छरहरे बदन वाली स्त्री, उसको बोलते हैं तवंगी। तवंगी गंगा ग्रीष्म विरल, अब चूंकि विरली है गर्मी के कारण, गर्मी का मौसम है तो विरली जो धारा है इसकी बहुत विरली धारा है एक टाइप से, वो नहीं है वैसी धारा नहीं है कि बड़ी वैसी हो, तेज धारा हो, जबकि कैसी धारा है, विरली धारा है बहुत। ठीक, आगे देखें।
सैकत सैया पर दुग्ध धवल तवंगी गंगा ग्रीष्म विरल, लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल। निश्चल माने बिल्कुल शांत, बिना कोई हिले डोले। ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे सैकत सैया पर अर्थात बालू रूपी सैया पर, रेत रूपी सैया पर दूध जैसी धवल माने सफेदी लिए हुए, तवंगी गंगा यानी छरहरे बदन वाली गंगा अपनी ग्रीष्म ऋतु की धारा में, ग्रीष्म ऋतु में जो पानी की जो धारा हो जाती गंगा की, उस धारा में ऐसे प्रतीत हो रही जैसे मानो लेटी हो, श्रांत हो अर्थात थकी हुई हो। क्लांत माने क्लांत माने भी थका हुआ होना होता है, और निश्चल माने श्रांत क्लांत और निश्चल बिल्कुल हो, थकी मानी लेटी हो, ऐसा प्रतीत हो रहा है। तापस वाला गंगा निर्मल, शशि मुख से दीपित मृदु करतल, लहरें उर पर कोमल कुंतल। तापस वाला, अब यहाँ गंगा को, गंगा की तुलना एक स्त्री से की गई, यानी मानवीकरण कर दिया गया उसको। तो तापस वाला गंगा निर्मल, कि गंगा जो है वो एक तपस्विनी बाला की भांति, लड़की की भांति लग रही, जो कैसी लग रही, एक तपस्विनी बाला। यहाँ समझिएगा, श्रांत का अर्थ दुखी भी होता है, तो दुखी और क्लांत माने थकी हुई, निश्चल प्रतीत हो रही। तो तापस वाला गंगा निर्मल, शशि मुख से दीपित मृदु करतल। शशि मुख से दीपित, दीपित माने चम चम चमकता हुआ, मृदु करतल, मृदु माने कोमल और करतल माने हथेली, लहरें उर पर कोमल कंतल, कुंतल, कुंतल माने बाल, और जो बाल हैं वो ऐसे लग रहे जैसे उर पर, छाती पर उसकी जो बाल हैं गंगा के, वो ऐसे लग रहे जैसे जो गंगा की लहरें हैं वो वास्तव में उसके बाल हैं, और जो उसकी छाती पर लहरा रहे, कोमल कुंतल माने कोमल बाल। तो तापस वाला गंगा निर्मल, शशि मुख से दीपित मृदु करतल। इसका जरा अर्थ समझिए अच्छे से। शशि मुख से दीपित यानी शशि मुख, चंद्रमा के मुख से दीपित माने चमकता हुआ, मृदु माने कोमल, करतल माने हथेली। गौर से समझिए, इधर बहुत बड़ी चीज कही गई कि जब चंद्रमा की छवि गंगा में पड़ती है, ठीक, तो चंद्रमा की छवि जो पड़ती है तो वो छवि को कवि ने यहाँ गंगा का मुख ही कह दिया, और गंगा के का मुख जो है वो वास्तव में चंद्रमा को कह दिया जो छवि पड़ रही, और वो चंद्रमा की छवि ऐसे लग रही जैसे गंगा स्वयं के हाथ में ही अपना ही मुख रखे हो। और कैसे रखे हो, जैसे वो चमक रहा हो, चांदनी में चमक रहा हो, तो अपने ही मुख को अपनी हथेली में रखे हो, अपने चंद्रमुख को, चमकता हुआ चंद्रमुख अपनी हथेली में रखे हो, देख रही हो। और लहरें उर पर कोमल कुंतल, और जो उसके हृदय पर लहरें हैं जो ऐसे प्रतीत हो रही बड़ी कोमल कुंतल, कुंतल माने लहरें, कोमल लहरें बड़ी अच्छी प्रतीत हो रही, यानी ले जो लहरें हैं वो हृदय पर प्रतीत हो रही, माने चल चलती हुई प्रतीत हो रही। तो इसका अर्थ ये हुआ जो जो स्त्री के बाल होते हैं, ठीक, वहां बालों की तुलना, गंगा के बालों की तुलना किससे की गई? लहरों से की गई। तो जो गंगा की छाती पे जो लहरें लहर रही वो ऐसे प्रतीत हो रही जैसे उसके बाल लहर रहे हों। ठीक, आगे देखें, गोरे अंगों पर सिरह सिरह लहराता तार तरल सुंदर, चंचल अंचल सा नीला अंबर। नीला अंबर माने नीला आकाश, अंचल सा आंचल सा, और चंचल माने चंचल। गोरे अंगों पर सिरह सिरह माने ठहर ठहर के, लहराता लहरा रहा, क्या लहरा रहा? तार तरल सुंदर, तारों का जो तरल माने तार तरल का अर्थ इधर समझिए गौर से, तारों का समूह की बात हो रही। अब तरल शब्द इसलिए प्रयोग किया गया कि उसकी जो छवि गंगा में पड़ रही है, तारों की छवि, तो वो लहरते हुए वो तारे ऐसे प्रतीत जैसे सरल तरल तारों को तरल बता दिया। तार तरल सुंदर लहराता तार तरल सुंदर और चंचल अंचल सा नीलांबर, कि जो पूरा आकाश है वो ऐसे लहर रहा अपने तारों समेत, सुंदर आकाश ऐसे लग रहा जैसे आंचल लहरा रहा हो गंगा का। और किस पर? गोरे अंगों पर, गंगा के ही गोरे अंगों पर। आगे देखें, साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर ससी की रेशमी विभा से भर, सिमटी है वर्तुल मृदुल लहर। और जो मृदुल लहर है वो वर्तुलाकार है, जो लहरें हैं गंगा की वो वर्तुलाकार हैं, और वे ऐसे लहर रही जैसे साड़ी की सिकुड़न नहीं पड़ जाती, और उसी साड़ी की सिकुड़न पर ससी की रेशमी विभा से भर, विभा माने चमक, रेशमी माने रेशमी, ससी माने चंद्रमा, चंद्रमा की रेशमी यानी चंद्रमा की जो छवि पड़ रही, या ये कहें कि चंद्रमा की जो रोशनी लहरों पर पड़ रही, वो लहरें चमकती हुई प्रतीत हो रही चंद्रमा के कारण, उसकी विभा से, चांदनी से। और जब लहरें चलती तो ऐसे लग रहा है जैसे सिमट सिमट के वो चल रही वर्तुलाकार में मृदुल लहरें यानी कोमल लहरें चल रही हों। और कैसे जब वो चल रही तो ऐसे प्रतीत हो रही जैसे साड़ी में सिकुड़न जो पड़ जाती है उसी भांति। आगे देखें, अब कवि क्या कहते हैं, चांदनी रात का प्रथम पहर हम चले नाव लेकर सत्वर। सत्वर का अर्थ होता है तेज, कि अब चांदनी रात का प्रथम पहर है और हम नाव बड़े तेज लेकर चले, अर्थात तेज गति से लेकर नाव चले। सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योतिषना रही विचर, लो पालें चढ़ी उठा लंगर। सिकता की सस्मित सीपी पर, सिकता माने होता है बालू, अब बालू की सस्मित माने मुस्कान युक्त, सीपी माने सीपी, पर मोती की ज्योतिषना, ज्योतिषना माने चांदनी, रही विचर, विचर रही माने घूम रही। अब क्या है सीन, क्या है इधर कि जो रेत है, रेत में जो सीपियां पड़ी हैं वे सीपियां चांदनी में ऐसे चमक रही चंद्रमा की रोशनी में जैसे कोई मोती चमक रहा हो। तो मोती की ज्योतिषना उनमें विचर रही अर्थात मौजूद है, विचर रही माने टहल रही।
यानी जो सीपियां पड़ी हुई हैं बालू में, वो सीपियां ऐसे प्रतीत हो रही जैसे उनमें मोतियों की चमक विचर रही हो। और लो पालें चढ़ी उठा लंगर, कि जो पालें हैं वो पालें भी चढ़ गईं और लंगर भी उठ गया। अब लंगर उठने का अर्थ समझिए क्या है कि जब नावों को आगे बढ़ाया जाता है तो लंगर जिससे नावें बंधी होती हैं वो भी उठा लिया जाता। मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरणी हंसनी शी सुंदर तिर रही खोल पालों के पर। अब मृदु माने हल्का कोमल, मंद मंद माने धीरे धीरे, मंथर मंथर, मंथर एक प्रकार की गति है, बड़ी मस्तानी गति को मंथर बोलते हैं, बड़ी मस्तानी चाल नहीं होती उसको मंथर गति बोलती। लघु तरणी, लघु माने छोटी, तरणी माने नाव, हंसनी से सुंदर। अब जैसे ही पालें उठ गई, नाव चलने लगी, तो वो नाव बड़ी मृदु मंद मंद, बड़ी कोमलता से, बड़ी धीरे धीरे मंथर गति से चल रही। मंथर गति एक प्रकार से अलसाई हुई गति होती है, जैसे कोई आलस्य में चल रहा हो उस टाइप से। तो ऐसे लग रही वे छोटी छोटी नावें लघु तरणी ऐसे लग रही जैसे हंसनी, छोटी छोटी हंसनियां हो, सुंदर हंसनियां। और तैर रही हो माने तैर रही हो, खोल पालों के पर, अपने पाल रूपी परों को खोल के तैर रही हो, ऐसी प्रतीत हो रही। आगे देखें, <clears throat> निश्चल जल के सूची दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर, दोहरे ऊंचे लगते क्षण भर। निश्चल जल के सूची दर्पण पर, निश्चल, निश्चल मतलब शांत, जल के सूची दर्पण पर, जब भी जल शांत होता है तो उस वो एक दर्पण का काम करता है। तो निश्चल जल के सूची दर्पण पर, माने सूची माने स्वच्छ दर्पण पर, कि अब चूंकि लहरें शांत है, बीच में पहुंच गए, तो निश्चल जल के सूची दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर। पुनिल पुलिन का मतलब होता है किनारे, रजत माने चांदी। अब चांदी जैसे किनारे, इसका अर्थ समझिए, चांदी जैसे किनारे क्यों कहे गए? चंद्रमा की रोशनी पड़ रही तो किनारे भी चमक रहे, क्योंकि सीपियां किनारे हैं उनमें मोती जैसी सीपियां चमक रही, तो इसी कारण से जो किनारे हैं वो चमक रहे। तो निश्चल जल के सूची दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर, दोहरे ऊंचे लगते क्षण भर। कि क्षण भर के लिए ये सारे कैसे लग रहे, जैसे दोहरी ऊंचे हो गए हों, दोहरे रूप से ये ऊंचे हो गए हों। क्या ऊंचे हो गए हों? ये जो वो है किनारे हैं, किनारे दोहरे ऊंचे लगते हैं। नहीं समझे, दोहरे ऊंचे का अर्थ समझिए क्या है यहाँ कहने का अर्थ कवि के, कि जब क्या होता है कि पानी में जब किनारों की छवि पड़ती है तो दोहरी लंबाई हो जाती है, एक तरफ वो छवि वाली लंबाई और दूसरा किनारे वाली वास्तविक लंबाई, है ना, तो दोहरे ऊंचे लगने लगते। और काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चिंत प्रमन, पलकों पर वैभव स्वप्न सघन। और काला कांकर का राजभवन, एक काला कांकर नाम की जगह है, ठीक, वहाँ का राजभवन है, ठीक, जो ऐसे उसकी छवि लग रही जैसे वो जल में निश्चिंत सोया हो। प्रमन माने नींद में मग्न, और पलकों पर वैभव स्वप्न संगन, और ऐसे लग रहा है जैसे उसकी पलकों पलकों पर उसी के वैभव के वो अपने स्वप्न देख रहा हो, उनमें खोया हो, ऐसा प्रतीत हो रहा। आगे देखें, अब आगे कवि कहते हैं, नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ के ओर छोर। अब कवि यहाँ कहते हैं कि नौका जब आगे चलती है तो नौका से उठती जल हिलोर, कि नौका से जल जल की हिलोर उठने लगती है। नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ के ओर छोर। जब नौका चलती है, नौका के चलने के कारण जल में हिलोरें उठती हैं, और जब हिलोरें उठती हैं तो आकाश के ओर छोर हिल जाते हैं। आकाश के ओर छोर कैसे हिलेंगे इसको जरा समझिए। बहुत अच्छे सुंदर शब्दों में कवि ने कहा है। चूंकि आकाश की छवि भी पानी में है, जब नाव चलेगी ना, जल में लहर उत्पन्न होगी तो स्वाभाविक रूप से आकाश भी हिलता हुआ महसूस होगा, दिखाई देगा। विस्फारित नयनों से निश्चल माने शांत, विस्फारित माने फटे हुए खुले हुए नेत्र, विस्फारित नयनों से निश्चल कुछ खोज रहे चल तारक दल। तारक दल माने तारों का समूह, कि तारों का समूह भी चल चल के कुछ खोज रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, जैसे अपनी बिखरे अपने खुले नेत्रों से कुछ खोज रहा हो। ज्योतित कर का कर नभ का अंतस्थल, ज्योतित कर माने प्रकाशित कर, और नभ का अंतस्थल आकाश का अंतस्थल प्रकाशित कर रहे। समझिए इसको जरा गौर से। अब तारों की छवि भी वहां पड़ रही, तो तार तारे जो हैं वो आकाश के अंतस्थल को अर्थात आकाश के हृदय को भी ज्योतित कर रहे, प्रकाशित कर रहे। नहीं समझे, आकाश में जो आकाश में तारों का भी एक प्रकाश होता है अपना, ठीक, तो जिसके कारण तारे पूरे आकाश को जगमगा देते हैं, ठीक। तो ऐसे ही कुछ लग रहा है, जब तारों की छवि पानी में पड़ रही तो ऐसे लग रहा है जैसे तारे अपने फटे हुए नेत्रों से, फैले हुए नेत्रों से, बड़े नेत्रों से, विस्फारित नयनों से क्या खोज रहे हो कुछ, ऐसा प्रतीत हो रहे। जिनके लघु दीपों को चंचल अंचल की ओट किए अविरल, अविरल माने निरंतर, फिरती लहरें लुक छिप पल पल, और ऐसे लग रहा है जो लहरें हैं वो लुका छिपी का खेल खेलनी पल पल, और ऐसे लग रहा है जैसे ये लहरें इन्हीं तारों के लघु दीपों को जो बड़े चंचल प्रतीत हो रहे लहरती हुई लहरों में, और अंचल की ओट की अविरल कि निरंतर वे इन्हीं लहरों की ओट में, लहरों के आंचल रूपी ओट में छिप रहे हों, बार बार लुका छुपी का खेल लहरों के साथ खेल रहे हों, ऐसे प्रतीत हो रहा है। सामने शुक्र की छवि झलमल, और सामने ही चंद्रमा जो शुक्र ग्रह है उसकी छवि भी पानी में दिखाई दे रही। शुक्र की छवि झलमल माने झिलमिलाती हुई, और पैरती परी सी जल में कल, और जल में परी के समान पैर रही, यानी किसकी छवि? शुक्र की छवि। शुक्र भी दिख रहा है तो परी के समान पैरता हुआ दिख रहा। रूप हरे कचों में हो ओझल, रूप हरे कचों में हो ओचल, और ऐसे लग रहा है जैसे ये शुक्र ग्रह गंगा के जो लहर रूपी जो कच हैं, बाल हैं, रूप हरे बाल, उनमें ओझल हो जा रहा, बार बार छिप जा रहा लहरों में, ऐसा प्रतीत हो रहा है। और लहरों के घूंघट से झुक झुक छुक छुक दसवीं का शशि निज तिर्यक मुख दिखलाता मुग्धा सा रुक रुक। समझिए, लहरों के घूंघट से झुक झुक कि ऐसे लग रहा है जैसे दसवीं का जो शशि है, चंद्रमा है, वो अपना तिर्यक मुख, अब दसवीं का चंद्रमा थोड़ा टेढ़ा टाइप का होता है, है ना, तो वो अपने तिर्यक मुख अर्थात अपने तिरछे मुख को ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे लहरों के घूंघट में झुक झुक करके बार बार मुग्ध होकर दिखा जाता है और फिर रुक जाता है, फिर दिखाता है, फिर रुक जाता है, दिखलाता मुग्धा सा रुक रुक, यही रुक रुक के अपने चेहरे को दिखाता है, ऐसा प्रतीत हो रहा। अब आगे कवि कहते हैं कि जब चप जब पहुंची चपला बीच धार, चपला माने नाव, कि जब नाव बीच धारा में पहुंची तो छिप गया चांदनी का कगार। जो चांदनी का कगार था माने किनारे थे जो दिख रहे थे, वो छिप गए। यानी जब नाव बीच में पहुंची तो चांदनी रूप चांदनी के किनारे छुप गए, अर्थात जो किनारे चमक रहे चंद्रमा की रोशनी वो दिखाई देना बंद हो गए। दो बाहों से दूरस्थ तीर, धारा का कृश कोमल शरीर, आलिंगन करने को अधीर। अब वही वे ही किनारे ऐसे लगने लगे जैसे दो बाहें हों, दो बाहों से माने दो बाहों के समान, दूरस्थ तीर, दूर स्थित तीर माने किनारे, धारा का कृश कोमल शरीर, अब धारा के कृश माने दुबले पतले कोमल शरीर को, और ऐसे लग रहे जैसे आलिंगन करने को अधीर हो, व्याकुल हो। यानी जब नाव बीच में पहुंची तो जो किनारे थे वो दूर चले गए, छिप से गए, और ऐसे प्रतीत होने लगे जैसे दो बाहें फैलाकर ये धारा के कृश माने दुबले पतले शरीर को, यानी गंगा के दुबले पतले शरीर को आलिंगन करने को अधीर हो, अर्थात गले लगाने के लिए मचल रहे हो। अति दूर क्षितिज पर बिटप माल, अति दूर माने बहुत दूर, क्षितिज पर बिटप माल लगती भ्रूरेखा सी अराल, अपलक नभ नील नयन विशाल। अति दूर माने बहुत दूर, क्षितिज पर, क्षितिज माने जहां आकाश और धरती मिलते हुए प्रतीत होते वो क्षितिज कहलाता है। अति दूर क्षितिज पर बिटप माल माने पेड़ों की पंक्ति, लगती भ्रू रेखा सी अराल। अब बहुत दूर, जब गंगा से बहुत दूर देखने पर ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे क्षितिज पर पेड़ों की पंक्ति, और पंक्ति ऐसी प्रतीत हो रही पेड़ों की जैसे भ्रू रेखा, यानी भ्रूमध्य की जो रेखा होती है भ्रू रेखा, सी अराल, अराल माने तिरछी प्रतीत हो रही, वो भूरेखा जैसी तिरछी प्रतीत हो रही, भौं जैसी। और अपलक नभ नील नयन विशाल, और ऐसे लग रहा है जैसे अपलक नभ माने आकाश, नील नयन यानी अपलक आकाश अपने नीलों नेत्रों से, विशाल नीले नीले नेत्रों से झांक रहा हो। कैसे झांक रहा हो समझिए जरा। बहुत दूर पर जो पेड़ों की पंक्तियां हैं, पेड़ों की पंक्ति की सांस में से जो आकाश दिखाई दे रहा, वो आकाश ऐसे लग रहा है जैसे उन सांसों में से अपने विशाल नेत्रों से निहार रहा हो, ऐसे प्रतीत हो रहा। आगे देखें, माँ के उर पर शिशु सा समीप, सोया धारा में एक द्वीप, उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप। अब माँ के उर पर शिशु सा समीप, उर पर माने हृदय पर, शिशु सा माने शिशु के समान, समीप माने समीप, सोया धारा में एक द्वीप। अब ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे धारा, गंगा के बीच धारा में एक द्वीप है, और वो द्वीप ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे एक बालक अपनी माँ के छाती में लग के सोता रहता है ना, तो वैसे ही प्रतीत हो रहा है जैसे वो द्वीप गंगा रूपी माता की छाती में लगा हुआ सो रहा हो। उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप, प्रतीप माने होता उल्टा, उर्मिल माने जो लहरें होती हैं, लहरों के प्रवाह को वो उल्टा कर दे रहा है। यानी पानी जब जा रहा हो तो बीच में यदि कोई मार्ग में अवरोध आ जाए तो पानी की रेखाएं मुड़ जाती हैं, है ना, लहरें, तो वही हो जाता है यहाँ, यानी उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप माने उल्टा कर दे रहा। वह कौन बेहग क्या विकल को उड़ता हरने निज बिरह शोक। अब कवि आगे कहता है वह कौन बेहग, कि वो बेहग कौन है, पक्षी कौन है, क्या विकल कोक, क्या व्याकुल कोक पक्षी है जो उड़ रहा है हरने अर्थात दूर करने के लिए, निज, निज माने अपना, विरह शोक, कि जो अपना विरह रूपी शोक को दूर करने के लिए जो उड़ रहा हो, ऐसा क्या वो जो पक्षी दूर, अब दूर पक्षी उड़ता हुआ दिखाई दे रहा हो वहीं कवि को। तो कवि कहता है वो पक्षी कौन है, क्या कोई बेहग माने होता पक्षी, क्या व्याकुल कोक है, कोक माने होता है चकवा, जो उड़ रहा है हरने अर्थात दूर करने के लिए, क्या निज माने अपना विरह शोक, अपने विरह रूपी शोक को, दुख को दूर करने के लिए उड़ रहा है, क्या ये वही कोक पक्षी है जो छाया की कोकी को बिलोक, बिलोक माने होता देखना, और छाया माने छाया, कोकी माने चकवी, कि क्या ये वही चकवा पक्षी है, कोक है, जो अपनी ही छवि को जब गंगा में देखता है तो उसको ऐसे लगता है जैसे ये उसकी कोकी हो, तो उसके वियोग को दूर करने के लिए जो उसको आलिंगन करने के लिए आगे बढ़ता है, उड़ रहा है। यानी अर्थ ये हुआ कि ये उसको देखकर अपनी कोकी समझ रहा है, अपनी छवि को, तो उसको आलिंगन के लिए अधीर है, बड़ा व्याकुल है। अब आगे देखें, पतवार घुमा अब प्रतनु भार, नौका घूमी विपरीत धार। पतवार घुमा, अब जो पतवार है माने जो जिससे वो चलाई जाती है नाव, उसको पतवार बोलते हैं। पतवार घुमा अब प्रतनुभार, प्रतनु माने हल्का, पतला हो जाना, हल्का हो जाना। अब जैसी पतवार घूमी तो जो भार है नाव का वो हल्का हो गया। नौका घूमी विपरीत धार, नौका विपरीत धार में घूम गई। डांडों के चल करतल पसार, <clears throat> भर भर मुक्ताफल फेन स्फार, बिखराती जल में तार हार। अब जो डांडे चल रही वो अपनी करतल अर्थात हथेली को पसार पसार की जो डांडे चल रही नाव की, वो ऐसे लग रही जैसे भर भर के मुक्ता फल अर्थात मोती को बिखेर रही हो, ऐसे बिखेर रही जैसे फेन नहीं होता, फेन। स्फार का अर्थ हम यहाँ विस्तार से ले सकते हैं कि फेन बड़ी मात्रा में जो फैलता है, जब पानी को तेज मात्रा में चलाओ तो फेन निकलता है। तो ऐसी प्रतीत जब डांडे चल रही, डांडे अपनी करतल पसार पसार के चल रही, हथेली पसार पसार के, तो ऐसा प्रतीत हो जैसे मुट्ठी भर भर के मोती फैल रहे हों, और वैसे ही फैल रहे हों जैसे बिखराती जल में तार हार, जैसे जल में तारों तार रूपी तारों का कोई हार टूट गया हो, वैसे ही डांडों के करतल पसार के चलने के कारण मोती जैसे बिखर रहे, यानी फेन जो उत्पन्न हो रहा है वो मोती जैसा प्रतीत हो रहा। आगे देखें, चांदी के सांपों सी रलमल, नाचती रश्मियां जल में चल, रेखाओं सी खिंच तरल सरल। अब चांदी के सांपों सी रलमल, चांदी के सांपों सी रलमल, नाचती रश्मियां जल में चल, रेखाओं सी खिंच तरल सरल। अब ऐसे लग रहा है जैसे जो रश्मियां अर्थात चंद्रमा की जो रोशनी पड़ रही लहरों में, अब लहरों की गति के कारण चंद्रमा की जो रोशनी जब पड़ रही लहरों में, तो ऐसे प्रतीत हो रहा है जैसे चांदी के सांप बड़ी अपना झिलमिलाकर एक अपनी सरल गति से चल रहे हो, ऐसे प्रतीत हो रहे। और रेखाओं सी खिंच तरल सरल, और रश्मियों के कारण, चंद्रमा की रोशनी के कारण रेखाओं सी लहरों में खिंच रही है, जो तरल सरल रेखाएं लग रही। आगे देखें, लहरों की लतिकाओं में खिल, सौ सौ शशि सौ सौ उड्ड झिलमिल। उड्ड माने तारे, शशि माने चंद्रमा, फैले फूले जल में फे फेनिल। कि जल में अब ऐसे प्रतीत हो रहा है, चूंकि आकाश की छवि है तो चंद्रमा और तारों की भी छवि है, तो ऐसे लग रहा है जैसे ये चंद्रमा और तारे लहर रूपी लतिकाओं में फूलों की भांति खिल रहे हों। और कैसे खिल रहे, सौ सौ चंद्रमा, एक चंद्रमा सौ सौ चंद्रमा दिख रहा, और एक तारा सौ सौ तारे दिख रहे, उड्ड माने तारे। और ऐसे लगे जैसे फैले फूले जल में फेनिल, कि फेन की भांति जल में फैले और फूले लग रहे। अब उथला सरिता का प्रवाह, लग्गी से ले ले सहज थाए। अब उथला सरिता का प्रवाह, अब जो सरिता है, जो नदी, अब जो नदी का प्रवाह है वो थोड़ा उथला हो गया, यानी ऐसी जगह नाव आ गई जहाँ पानी कम है। लग्गी से ले ले सहज था, और लग्गी से लोग सहज रूप से थाह लेने लगे कि अर्थात कितनी गहराई है। लग्गी से ले ले सहज थाह, हम बढ़े घाट को सहोत्साह। और लेखक कहता है हम घाट को थाह ले लेकर बड़े उत्साह से बढ़े, सहोत्साह माने उत्साह, उत्साह सहित, उत्साह के साथ बढ़े आगे। और फिर आगे कवि कहता है ज्यों ज्यों लगती है नाव पार, उर में आलोकित सत विचार। कि ज्यों ज्यों नाव पार लगती जा रही, वैसी उर में माने हृदय में आलोकित हो रहे, खिल रहे, क्या खिल रहे, सत विचार, सैकड़ों विचार। कि अब कवि कह रहा है ज्यों ज्यों नाव जो है पार लग रही अर्थात किनारे आ रही, वैसी उर में अर्थात हृदय में बहुत सारे विचार उठ रहे। क्या उठ रहे? बहुत सारे विचार। इस धारा सा ही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम, शाश्वत है गति शाश्वत संगम। कि कवि कहता है इस धारा सा ही जग का क्रम, कि जो जग है संसार है उसका जो क्रम है वो ठीक वैसे ही है जैसे ही इस जग का जो क्रम है, यानी जैसे संसार चल रहा है वैसे ही ये धारा निरंतर बह रही जल की। और शाश्वत जीवन का उद्गम, और जीवन का उद्गम उद्गम भी ठीक इसी की तरह शाश्वत है, और जीवन की गति भी शाश्वत है, अर्थात जीवन का जीना भी शाश्वत है, और शाश्वत संगम, और शाश्वत संगम है। शाश्वत माने जो हमेशा चले, यानी कवि कहते हैं धारा से तुलना करते हैं जल की, जीवन की तुलना करते हैं कि जैसे धारा निरंतर बह रही वैसे जग का क्रम भी निरंतर चलता रहता है, यानी लोग आते हैं जाते हैं। और जीवन का उद्गम भी शाश्वत है, यानी जन्म लेना भी शाश्वत है, और शाश्वत है गति, और जीवन का चलना भी शाश्वत है, और शाश्वत संगम अर्थात एक के बाद दूसरा का मिलना है ना, ये भी शाश्वत है। शाश्वत गति, शाश्वत संगम। और शाश्वत नभ का नीला विकास, कि जो नीला विकास है शाश्वत नभ का, आकाश का नीला विकास कहने का मतलब आकाश का जो नीलापन है ये भी शाश्वत है। और शाश्वत शशि का यह रजत हास, और चंद्रमा का जो चांदी जैसी जो हंसी है वो भी शाश्वत है। और शाश्वत लघु लहरों का विलास, और लघु लहर यानी जो छोटी छोटी लहरें हैं इनका जो विलास है वो भी शाश्वत है। विलास माने खेलना। हे जग जीवन के कर्णधार, चिर जन्म मरण के आर पार। अब ईश्वर को संबोधित करते हुए कवि यहाँ कहते हैं कि हे जग और जीवन, यानी संसार और जीवन के कर्णधार अर्थात पार लगाने वाले, संसार और जीवन को पार लगाने वाले ईश्वर, आप चिर, चिर माने हमेशा, जन्म मरण के आर पार, आप जन्म और मरण के आर पार हैं, यानी जन्म मरण में भी हैं और उसके पार भी हैं। जन्म मरण के आर पार शाश्वत जीवन nauka vihar.
कि जीवन nauka vihar जो है वो शाश्वत है। जैसे nauka vihar अभी शाश्वत है, वैसे जीवन रूपी नौका में जीव का विहार करना भी शाश्वत है, अर्थात वो भी हमेशा चलता रहेगा। जैसे nauka vihar चलता रहे वैसे जीवन भी चलता रहेगा। तो आगे कवि कहता है मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, यानी अस्तित्व स्वयं का ही ज्ञान भूल गया। कवि इतना विचारों में खो गया कि स्वयं का ही अस्तित्व भूल गया। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, जीवन का यह शाश्वत प्रमाण, करता मुझको अमृत दान। कि जीवन का ये शाश्वत प्रमाण मैं भूल गया जो मुझको अमृत दान कर रहा है, अर्थात जो मुझे अमरता प्रदान कर रहा है, मैं ये भूल गया। मतलब इन विचारों में तक हो गया कि मैं स्वयं को ही भूल गया, और मैं ये भी भूल गया कि जीवन का यह शाश्वत प्रमाण है, ये nauka vihar जो है वो शाश्वत प्रमाण है। जैसे nauka vihar हमेशा है वैसे ही जीवन भी हमेशा रहेगा, यानी व्यक्ति मरेगा फिर अगला जन्म लेगा, इस टाइप से मतलब चलता रहेगा। तो ये एक टाइप से कहा जाए तो मृत्यु नहीं है, ये अमृत हो गया। करता मुझको अमृत दान। जब मैं इतना सब सोचता हूँ तो मुझे ऐसे लगता है जैसे इससे मुझे अमृत की प्राप्ति हो रही हो। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। आशा है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया है आया होगा। यदि आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।